Hello friends, welcome to one more knowledgeable video and this video is based on यानी vocabs and आज हम लोग फिर से देखने वाले हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का यानी दूसरा वीडियो। पहले वीडियो में मैंने आपको ढेर सारे वर्ड्स बताया था और आज फिर से एक बार मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्ड्स जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं आगामी परीक्षाओं के लिए, सीजीएल के लिए, बोर्ड के एग्जाम के लिए और अन्य कई एग्जाम्स के लिए ये वर्ड्स बहुत ही बेहद ज़रूरी हैं। पिछले कई सालों में पूछे भी गए हैं और आगामी सालों में भी उम्मीद है कि ये वर्ड पूछे जाएंगे। तो बिना देरी किए हुए आइए आज के यानी वर्ड्स को देखते हैं। लेकिन हाँ, आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और बहुत ही मज़ेदार और अच्छे वर्ड्स हम लोग सीखने वाले हैं। तो आओ बिना देरी किए हुए देखते हैं आज के पहले वर्ड्स को। तो पहला वर्ड्स आज का ये आपके सामने है। पहला वर्ड्स यानी लिखा गया है a life history of a man written by himself, यानी किसी व्यक्ति के जीवन का इतिहास जो उसने खुद लिखा हो। जब अपने जीवन के बारे में कोई खुद लिखता है तो उसको हम एक शब्द में बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी मतलब होता है ऑटो वर्ड जहां पे आता है it means self होता है। सेल्फ मतलब कोई काम खुद हो रहा है। तो ऑटोबायोग्राफी यानी ग्राफी वर्ड जहां पे आ जाए, सोच लीजिएगा कि कुछ लिखने जैसा है या कुछ ग्राफ जैसा है। तो ऑटोबायोग्राफी मतलब होता है आत्मजीवनी। अगर हाँ, life history of a man written by someone else, किसी व्यक्ति का जो है जीवन का इतिहास अगर कोई और लिखता है तो उसे हम बोलते हैं बायोग्राफी। बायो मतलब वैसे भी होता है लाइफ, और जो है ग्राफी मतलब ग्राफ खींचना, लिखना कुछ चीजें। तो बायोग्राफी मतलब होता है यानी जीवनी। जब किसी व्यक्ति महान पुरुषों के बारे में कोई दूसरा व्यक्ति लिखे तो उसे बोलते हैं बायोग्राफी। जैसे रामायण क्या है, यानी भगवान राम के बारे में लिखा गया है तो वो क्या है, बायोग्राफी है। तो जो व्यक्ति किसी के बारे में कुछ लिखे तो वह बायोग्राफी होता है। नेक्स्ट वर्ड है अ ट्रेवलर इन स्पेस, एक ऐसा यात्री जो स्पेस में यात्रा करता हो। भाई स्पेस में अगर कोई यात्रा करता है तो उस स्पेस यात्री को हम साइंटिफिक भाषा में बोलते हैं एस्ट्रोनॉट। एस्ट्रोनॉट मतलब होता है यानी अंतरिक्ष यात्री। तो अगला वर्ड है एन असेंबली ऑफ लिसनर्स, या फिर बोले अ क्राउड ऑफ लिसनर्स, अर्थात एक जो है असेंबली हो यानी सभा हो ऑफ लिसनर्स जिसमें सुनने वाले लोग हों, या फिर जो है कोई भीड़ भाड़ हो और जिसमें वो किसी को सुनने के लिए आए हों, तो उस भीड़ को या उस सभा को हम बोलते हैं यानी ऑडियंस। ऑडियंस मतलब होता है श्रोतागण जो सुनने के लिए आए होते हैं। नेक्स्ट वर्ड है a person who does something. A person who does sim does something not professionally but for pleasure. एक ऐसा व्यक्ति जो कोई काम कुछ करे वो व्यावसायिक रूप से ना करे, अपने पेशे के तौर पे ना करे, बल्कि उसे शौक वश करे, आनंद लेने के लिए, मजा लेने के लिए करता है कोई काम, तो उसको हम बोलते हैं, यानी उस व्यक्ति को बोलेंगे अमेचर। अमेचर मतलब होता है यानी शौकिया, अर्थात तो वो व्यक्ति जो कोई काम शौकवश करता है तो उसे हम अमेचर वर्ड बोलेंगे। अगला वर्ड देखते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, a person who has a person who has narrow and prejudiced religious views. एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास संकीर्ण और जो है प्रिजुडिस्ड मतलब भेदभावपूर्ण तरीके से धार्मिक व्यूज होते हैं, दृष्टिकोण होते हैं, तो उसे हम बोलते हैं, उसे क्या बोलेंगे, उसे बोलेंगे बायगॉट। बायगॉट मतलब होता है कट्टरपंथी या फिर जो है जो कट्टर धर्मांध हो, अर्थात धर्म के मामले में बहुत भेदभाव रखता हो, तो उसे हम बायगॉट बोलते हैं। अब अगला नेक्स्ट वर्ड बड़ा ही आसान है, a science of vegetable life, अर्थात एक विज्ञान जो वनस्पतियों के जीवन के बारे में हो, वनस्पतियों के जीवन के बारे में जो विज्ञान हो, पेड़ पौधों के बारे में हो, तो उसे हम बोलते हैं बॉटनी। बॉटनी मतलब होता है वनस्पति विज्ञान, सबको पता है। अगर हम कहें कि साइंस अबाउट लाइफ, एक विज्ञान जो जीवन के बारे में है, यानी साइंस दैट ट्रीट्स लाइफ, जो जीवन के बारे में व्यवहारित हो, जीवन के बारे में व्यवहार करता हो, उस विज्ञान को हम बोलते हैं बायोलॉजी। बायो मतलब लाइफ एंड लॉजी मतलब अध्ययन, अर्थात वो विज्ञान जिसमें हम जीवन का अध्ययन करते हैं, दैट इज बायोलॉजी, तो उसे हम बायोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है यानी a festival of hundred anniversary, अर्थात एक ऐसा त्योहार जो सौवें सालगिरह पे मनाया जाता हो। अगर हम कोई जो है त्योहार या कोई जो है तारीख दूसरे वर्ष रिपीट हो रहा है और उस समय हम कोई खास अवसर मनाते हैं, कोई अवसर पर त्योहार इत्यादि मनाते हैं, तो उसको एनिवर्सरी बोलते हैं। लेकिन अगर ये काम एनिवर्सरी जो है सौवां हो तो उसे हम बोलते हैं सेंटेनरी। सेंटेनरी मतलब होता है शताब्दी महोत्सव, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी सेंटेनरी हम उसे बोलेंगे। अब नेक्स्ट वर्ड है a person who eats human flesh, एक ऐसा व्यक्ति जो मानव या इंसानों के मांस को खाता है, तो उसे हम बोलते हैं यानी कैनिबल। कैनिबल मतलब होता है यानी कैनिबल मतलब होता है नरभक्षी, जो इंसान का मांस खाता है।
Next word that can be believed, जिस पे विश्वास किया जा सके, जिस पे विश्वास किया जा सके उसको बोलते हैं बिलीवेबल। चाहे तो आप बिलीवेबल बोलिए या फिर आप उसको कह सकते हैं क्रेडिबल। क्रेडिबल मतलब होता है यानी जो विश्वास पात्र हो, क्रेडिबल उसको बोलेंगे। क्रेडिबल के बाद अगला अगर हम इसी से इसका एंटोनिम्स देखें, अपोजिट वर्ड देखें, तो अपोजिट वर्ड है that can't believed, that can not be believed, जिस पे विश्वास नहीं किया जा सके, that can't be believed, जिस पे विश्वास ना किया जा सके उसे हम बोलेंगे इनक्रेडिबल। इनक्रेडिबल मतलब होता है अविश्वसनीय। तो नेक्स्ट वर्ड है यानी that is free from national prejudices, यानी दैट मतलब जो इज फ्री फ्रॉम, यानी जो आजाद है, मुक्त है, स्वतंत्र है, फ्रॉम नेशनल प्रिजुडिसेस। नेशनल मतलब होता है राष्ट्रीय, यानी नेशनल एंड प्रिजुडिसेस मतलब होता है भेदभावों से। जो राष्ट्रीय स्तर पे भेदभावों से स्वतंत्र है, मुक्त है, आजाद है, तो ऐसे व्यक्ति को हम बोलते हैं यानी कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन मतलब होता है विश्व प्रेमी। जैसे स्वामी विवेकानंद जो है या बहुत से ऐसे महान पुरुष जो पूरे जगत को जो है अपना परिवार मानते थे। भारत ऐसा यानी देश है जो पूरे विश्व को, पूरे जगत को यानी परिवार मानता है। वसुधैव कुटुंबकम का जो है यानी पाठ सिखाया जाता है हम लोगों के देश में। तो ऐसे व्यक्ति को जो है हम बोलेंगे कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन मतलब होता है विश्व प्रेमी, जो पूरे जगत को माने कि सब जो है एक हैं, पूरा यानी दुनिया जो है आपस में एक ही जैसे हैं, तो उसे हम बोलते हैं कॉस्मोपॉलिटन। अगला वर्ड है the state of being unmarried, अर्थात एक ऐसी अवस्था, एक ऐसा समय जिसमें आप अनमैरिड होते हैं, अविवाहित होते हैं। तो अविवाहित जीवन की वो अवस्था जो अविवाहित अवस्था होती है, तो उस अवस्था को कहते हैं हम सेलिबेसी। सेलिबेसी मतलब होता है ब्रह्मचर्य की अवस्था, ब्रह्मचर्य की अवस्था। नेक्स्ट अगला वर्ड है want of rain. Want of rain मतलब होता है जब बारिश की कमी हो, बारिश की जो है डिमांड हो, तो ऐसी स्थिति को, ऐसी यानी अवस्था को हम बोलते हैं ड्रॉट। ड्रॉट मतलब होता है सूखा, यानी सूखा पड़ जाना, ड्रॉट होता है। तो अब हम इसे बोलेंगे ड्रॉट यानी सूखा। तो अगला वर्ड है one who believes, one who believes in fate. Fate मतलब होता है भाग्य। One who believes in fate, जो अपने भाग्य में विश्वास रखता है। बहुत से लोग यानी भाग्य में जो है यानी ज़्यादा विश्वास करते हैं, भाग्य के ऊपर डिपेंड रहते हैं। तो भाग्य में जो विश्वास करे उसको हम एक शब्द में बोलेंगे फैटालिस्ट, यानी फैटालिस्ट मतलब होता है भाग्यवादी। नेक्स्ट वर्ड है that may cause of death, यानी जो मृत्यु का कारण हो, यानी कारण बन जाता है। तो जो मृत्यु का कारण हो जाए तो उसको हम बोलते हैं यानी एक शब्द में यानी फैटल। फैटल मतलब होता है यानी फैटल मतलब होता है यानी घातक, जो मृत्यु का कारण बने, तो उसे हम फेट बो-, फैटल बोलेंगे। अगला वर्ड है, अ, for which, uh, for which no salary is paid, यानी जिसके लिए कोई वेतन न दिया जाता हो। अगर कोई आपसे काम करवाए और उसके लिए आपको वेतन न मिले, जिस काम के लिए कोई वेतन भुगतान नहीं किया जाता है उसको हम बोलते हैं ऑनरेरी। ऑनरेरी मतलब होता है अवैतनिक, ऑनरेरी मतलब अवैतनिक हो जाता है। नेक्स्ट वर्ड है article sent from one country to another, अर्थात वस्तुएँ जब एक देश से जो है भेजी जाती हैं दूसरे देश में, यानी article sent from one country to another, तो उसको हम बोलते हैं यानी एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट जहाँ पे एक्स वर्ड आ जाता है तो कोई मान लो चीज बाहर होने वाला है, एक्स मतलब होता है यानी बाहर को जाना, तो एक्सपोर्ट मतलब होता है जो वस्तुएँ बाहर जाए उसको हम यानी बोलते हैं निर्यात। अगर हम इसी का अपोजिट देखें, निर्यात जब वस्तुओं को बाहर भेजते हैं, लेकिन मैं कहूँ कि article comes to a country from another, दूसरे देश से जब वस्तुएँ किसी देश में आती हैं तो उसे हम बोलते हैं इंपोर्ट। इंपोर्ट मतलब होता है आयात, कोई चीज लाया जाए तो उसे हम इंपोर्ट बोलते हैं, लेकिन बाहर भेजा जाए तो उसे हम एक्सपोर्ट बोलेंगे। और इसी तरह से अगला वर्ड है disease spread large over large over area, यानी अ, एक बीमारी जो स्प्रेड ओवर लार्ज एरिया, जो बड़े पैमाने पे जो है यानी फैल जाता है, बहुत से क्षेत्र में फैल जाता है, जैसे कोरोना बहुत तेजी से फैल रहा था, तो इसको हम बोलते हैं एपिडेमिक। एपिडेमिक मतलब होता है यानी, अ, महा, महामारी, एपिडेमिक उसे बोलेंगे। तो, तो अगला वर्ड है that can not be read, जिसको पढ़ा ना जा सके, जिसको पढ़ा ना जा सके उसे हम बोलते हैं यानी that can not be read, उसे हम बोलेंगे इलिजिबल। इलिजिबल मतलब होता है अपठनीय। और नेक्स्ट वर्ड है one who can neither read nor write, एक जो न तो पढ़ सकता है और न ही लिख सकता है, जो न तो पढ़ सके और न ही लिख सके, तो जो न तो पढ़ सकता है न तो लिख सकता है उसको हम बोलते हैं इलिटरेट। इलिटरेट मतलब अनपढ़ या निरक्षर। नेक्स्ट अगला वर्ड यानी that is contrary to law. That is contrary, contrary मतलब होता है जो अगेंस्ट हो, विरोध में हो, तो that is contrary to law, इसका मतलब होता है यानी इलीगल। इलीगल मतलब होता है अवैधानिक। तो जहाँ पे आप देख रहे हैं इल वर्ड आ जा रहा है तो उसमें कोई काम यानी न होना पाया जा रहा है। इल मतलब हालाँकि होता है बीमारी, तो इल-, इलिटरेट, इलीगल एंड इलिजिबल। तो यहाँ पे इलिटरेट मतलब अनपढ़, इलीगल मतलब अवैधानिक और जो है इलिटरेट, लिटरेट मतलब यानी अनपढ़ या निरक्षर, और इलिजिबल मतलब होता है यानी अपठनीय। नेक्स्ट वर्ड है that can not be reached, जहाँ पे पहुंचा ना जा सके, जो पहुंच से बाहर हो, तो उसे हम बोलते हैं इनएक्सेसिबल। इनएक्सेसिबल मतलब जो पहुंच से बाहर हो, तो उसे हम इनएक्सेसिबल बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है यानी that is capable to catch fire easily, that is capable to catch fire easily, वह चीज़ जो यानी आग पकड़ने में बहुत ही आसान, आसान हो, आसानी से आग पकड़ लेता हो, तो उसे बोलते हैं इनफ्लेमेबल। इनफ्लेमेबल मतलब होता है यानी ज्वलनशील, बहुत तेजी से जो आग पकड़ ले, इनफ्लेमेबल होता है। Next word a place, a room or building, एक स्थान या फिर एक रूम या फिर एक building that is used for scientific experiment, जो वैज्ञानिक रूप से जो है प्रयोग के लिए उपयोग किया जाता हो, तो उसे हम बोलते हैं लेबोरेटरी। लेबोरेटरी मतलब होता है प्रयोगशाला, तो हम उसे लेबोरेटरी बोलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बोलें कि a room that is for collection of books, यानी एक रूम जो यानी किताबों के कलेक्शन के लिए है, तो उस जो है रूम को हम बोलते हैं लाइब्रेरी। लाइब्रेरी स्कूल में होता है और लाइब्रेरी मतलब होता है पुस्तकालय। वर्ड है a person who knows many languages, एक व्यक्ति जो कई भाषाओं को जानता है, अर्थात जो बहुभाषी है, कई भाषाओं का जानकार है, तो उसे एक शब्द में बोलते हैं लिंग्विस्ट। लिंग्विस्ट मतलब होता है जो कई भाषाओं को जानता है। नेक्स्ट अगला वर्ड है a person who sacrifices his life for great cause, एक ऐसा व्यक्ति जो अपने जीवन का बलिदान कर देता है किसी महान कार्यों के लिए, तो उस व्यक्ति को हम बोलेंगे मार्टर। मार्टर मतलब होता है शहीद, यानी जो अपने जीवन को, अपने प्राण को त्याग दे किसी महान कार्यों के लिए, तो उसे हम बोलते हैं यानी मार्टर। नेक्स्ट वर्ड है widely known for bad works, एक व्यक्ति जो व्यापक रूप से जो है बड़े क्षेत्र में यानी बुरे कामों के लिए जाना जाता है, तो ऐसे व्यक्ति को, ऐसे लोग को हम बोलते हैं नोटोरियस। नोटोरियस मतलब होता है कुख्यात, कुख्यात अर्थात जो widely known for bad works. अगला वर्ड है यानी giving special favour by a person in high position to his relatives, अर्थात giving special favour by a person, किसी व्यक्ति के द्वारा कोई खास जो है यानी पक्षपात किया जाए, हाई पोजीशन मतलब किसी उच्च पदों पर, टू हिज रिलेटिव्स मतलब अपने सगे संबंधियों के लिए, तो इस जो है प्रथा को, इस प्रचलन को बोलते हैं नेपोटिज्म। नेपोटिज्म मतलब होता है भाई भतीजावाद। ये राजनीति में, बॉलीवुड में या कई ऐसे क्षेत्रों में आप बड़े आसानी से देख सकते हो, जो अपने ही लोगों के लिए पक्षपात किया जाए, नौकरी के लिए, किसी बड़े पोस्ट के लिए, किसी पद के लिए, तो उस यानी प्रचलन को हम बोलते हैं यानी निपोटिज्म। नेक्स्ट वर्ड है that is no longer in use, जो लंबे समय से प्रचलन में नहीं है, प्रथा में नहीं है, तो उसे बोलते हैं ऑब्सोलीट। ऑब्सोलीट मतलब होता है जो प्रचलित नहीं है, अप्रचलित, तो एब्सोलीट बोलेंगे। A child whose parents are dead, एक लड़का जिसके माता पिता मृत हो गए हैं, अब नहीं है, तो उसे हम बोलते हैं यानी ऑर्फन। ऑर्फन मतलब होता है अनाथ। एक ऐसा लड़का जिसके माता पिता जो है यानी मृत हो गए हों। तो अगला वर्ड है holding conventional belief in the matter of religion, धर्म के मामले में अपनी पुरानी मान्यताओं को, अपनी परंपरागत सिद्धांतों को या मान्यताओं को, विश्वासों को बनाए रखें, ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं ऑर्थोडॉक्स। ऑर्थोडॉक्स मतलब होता है रूढ़िवादी।